दोस्तों, आप लोग पूछते रहते है ना कि शिर्फ दसवी पास पे या सिर्फ बार्हवी पास पे जो है, रेलवे में अप्रेंटी स्रीप की भरती जो है कब निकलती है, तो फ्रेंच उसका जो है यहाँ पर आवाधन सुरू हो गया, जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ दसवी पास पे और सिर्फ बारहवी पास पे जो है अलग अलग पदों पे यहाँ पे अप्रेंटिसिप की भरती निकाली गई है और वो भी रेलवे के द्वारा भारतिय रेल के द्वारा और यहाँ पे आप देखेंगे इंटे अलग अलग पद है और 12 पास के लिए भी अलग अलग अस्पेसल यहां पर आपका है उरहने वाला है पद तो जानेंगे इस भरती के संपूर जनकाली के बारे में अपमें से काफसर लोगों ने पूछा था कि सर इसके बारे में डिटल नोटिफिकेशन के बारे में सेर करिए तो फार्नली जो ही वीडियो नोटिफिकेशन के उपर होने वाला है मैंने ओलेडी जो है फॉर्म फिल अपकर रिकार्डिंग वीडियो बना चुका हूं कैसे फॉर्म को फिल करना है तो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजएगा लिंक आपको डिस्क्रिप्रिप्स में म पाऊंगा तो आप जो है जा सकते हैं आप फॉर्म पर सकते हैं मतलब क्या कि आप सोच रहें मैं बिहार से हो तो बिहार में मेरे ऐसा नहीं है यहाँ जो फैक्ट्री है पैट्री कहां पर-।यंब तो आपका जो engagement apprenticeship training होगा वो चैन्नई में होने वाला है अब यहाँ पे बोला गया कि preference to the candidates from Tamil Nadu Tamil Nadu के कोई candidates है तो उनको ज्यादा preference यहाँ पे दिया जाएगा form भरने का अंतिन दी थी 21 जून दोजार चौबी से अब आप इसे काश सर लोग पुछता है कि सर apprenticeship एक job होता नहीं है तो हम क्यों form भरें देखिए friends apprenticeship मुझे भी पता है सबको पता है कि एक job नहीं होता है एक साल के जो है आपका यहाँ पे आठ हजार नौ आजार दहजार तक जो है salary मिलता है पर मंत इससे कुछ होने वाला नहीं है तो एक यह तक आपको इतना मिलेगा पर मंत लेकिन यहाँ पे आपको जो certificate मिलेगा ना apprenticeship का वो सबसे ज़्यादा matter करता है वो certificate आप अगर railway में ही वेकेंसी आती है गुरूप D की तो यह certificate के वजह से मतलब apprenticeship जब आपको चूट मिलता है यह बहुँ जगा ऐसा form आता है जिसमें बोला आता है कि आपके पास ITI नहीं है कोई बात नहीं आपने apprenticeship किया हुआ है तो हम आपको मौका देंगे form भरने का railway ही खुद वेकेंसी निकालती है तो कभी कभी ऐसा apprenticeship जो है मांग देती इटाई नहीं किया है और apprenticeship किया है तो आप यहाँ पे possible रहेंगे तो सेम उसी परकार का यहाँ पे जो है वेकेंसी निकाली गई है सिर्फ दसवी पास के लिए और ITI के लिए भी है तो ट्रेंडिंग होने के बाद जो certificate आपको मिलता है वो ज्यादा कीमती होता है वो ज्यादा वैलोएबल होता है जब भी railway group D की वेकेंसी आती है तो अप्रेंटिस सी पवालो को ज़्यादा जो है यहाँ पे प्रीफरेंस दे जाता है और उनको अलग से बोनस मार्क्स होगर दिया जता है या और कहीं भी डिपार्टमेंट वेकेंसी आती है अप्रेंटिस सी मांग देता है तो वहाँ पे आपको देना होता है तो यह इस इस website से आपको form को भरना है मैंने अलड़ी form fill up के regarding video बना हुआ है अब यहाँ पे देखिए freser के लिए अलग से यहाँ पे इन्होंने बना रखा हुआ है और यहाँ पे X ITI के लिए अलग से इन्होंने बना रखा हुआ है X ITI के मतलब क्या कि दौसवी के बाद कोई बना ITI कर रखा हुआ कारपेंटर से, इलेक्टिसियन से, फीटर से, मेकनिस्ट से, पेंटर से, वेल्डर से तो वो जो है इस वाले पद पर form भरेगा जिसमें 670 पद है अगर कोई सिर्फ मैट्रिक पास है तो वो इसमें से कोई भी पद पर अपलाई कर सकता है किसी भी trade में अपलाई कर सकता है इसमें आप देखेंगे 40-40 है सीट दिया गया फीटर मरसी सीट है मेकनिस्ट में 40 है, पेंटर में 40 है, वेल्डर में 80 है तो इस तरह से vacancy यहाँ पर निकाली गई है पांच-पांच का जिसमें 10 वेकेंसी है और यहां पर आप देखेंगे यह एक जो है अलग पद है एक तरका इसमें जो है आप देखेंगे आगे इसका जो है क्या है तो इसमें क्या है ना इसमें देखिए आपका बताया क्या है इसमें 12 वी पास आपको चाहिए फिजी स्केमस्टी बाइलोजी पीसीबी से कोई कर रखा हुआ है तो इन दोनों पद के लिए इलिजबल रहता है तो यह इलिजबिलिटी है हम आगे भी आपको बता देंगे अलग अलग दिया हा गया है लेकिन यहां एक चीज लिखा गया कि इंजिनरिंग डिगरी कोई कर रखा हुआ है डिप्लोमा कोई अलड़ी कर रखा हुआ है वहाँ फॉर्म बने के लिए इलिजबल नहीं है या ग्रेजुशन कर चुका है और मतलब क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर चुका है न दिसमाले सिर्फ दस भी पास से वही जा सकता है सिर्फ बारों ही पास से वही जा सकता है अगर कोई बंदा डिगरी कर रखा हुआ है पीजी कर रखा हुआ है या इंजिनरिंग डिगरी कर रखा हुआ है वह इलिजबल नहीं होता है डिप्लोमा ओले के लिए यहाँ पे बोल दिया गया है का आप इलिजबल नहीं होंगे को इस प्रकार के भी कलांगर कि इस पद में आप इधन करेंगे अब यहां पर नीचे आएंगे तो यहां पर आपको इलिजिलूटी बताया गया है तो अगर आप आप आइटी आई के इंडिट्स हैं तो आपका उम्र 15 से लेकर 24 के बीच होना चाहिए देख रहा ना 15 वर्स ही र पता चलेगा इंडरस्टी कैसे एक्शुल में वर्क करती है आपको बहुत सारी चीजिए का पता चल जाता है तो यह बहुत अच्छा होता है अगर आप करना चाहते है जुरूर फरिये नन आइटी आई के लिए आपका उम्र 15 से 22 वर्स रखा गया है जो कि आप देख सकते ह अगर कोई इन सब पद से फॉर्म भरना चाहता है तो यहाँ पर qualification जो है आपका दसवी में आपका science and math के साथ जो है पास होने चाहिए 50% marks के साथ under 10 plus 2 system के according और आपके पास जो है national trade certificate उस trade में होना चाहिए जिस trade में आप form भरना चाहते है वन यर का training इसमें चलेगा carpenter, painter, welder से अगर form भरना चाहते हैं तो आप दसवी पास होने चाहिए 50% के साथ और आपके पास ITI होना चाहिए जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है और वन यर का training आपको चलेगा इसमें आपको कोई मतलब specific जो है art, science नहीं दिया गया है अब यहाँ पर programming and system administration के लिए दसवी पास चाहिए और उस trade में आपको जो है ITI certificate चाहिए computer operator and programming assistant trade अब यहाँ पर आप देखे फ्रेसर के लिए है मतलब सिर्फ दसवी पास यह देखे सिर्फ दसवी पास है 50% marks के साथ science और math में तो आप इन सब जो है ट्रेट पर फॉर्म भर सकते हैं दो साल का training चलेगा carpenter and fenter के लिए देखेंगे तो दसवी पास पे 50% marks के साथ आप पास हैं तो इस वाले पद पर अपलाई करेंगे कोई ITI के हो सकता नहीं है welder पद के लिए दसवी पास चाहिए 50% marks के साथ और यहाँ पे 1 year 3 month का आपका training चलने वाला है MLT, Radio and Pathology दोनों के लिए यहाँ देखेंगे आपको जो 12 ही पास बोला गया है Physic University Biology से आपका जो एक साल 3 महिना का आपका जो यहाँ पे चलने वाला है तो यह qualification है friends आप यहाँ पे चेक करेंगे अब यहाँ पे आपको बताया गया rate of a stipend salary क्या मिलेगा तो मैंने एक profit बताया आपको क्या कि आप जब आपको certificate मिलता है जब आप qualify कर जाते हैं मतलब training ले लेते हैं उसके बाद certificate जो मिलता है वो सबसे दा important होता है salary आप देखेंगे तो बहुत कम है 6,000 है फ्रेसर के लिए इसके अलावा देखेंगे एक और फ्रेसर 12th pass पे 7,000 है और XITI के लिए 7,000 है यह per month आपको इस stipend मिलेगा आपके खर्चे निकल सकते हैं बचा नहीं पाएंगे कुछ आपके घर से भी कुछ लग सकते हैं क्योंकि 4,000-5,000 तो आपका room rent हो जाता है 3,000-4,000 आपको खाने पीने में लगता है 10,000 खर्चा हो जाता है आपको घर से भी कुछ लगाना पड़ जाता है यह सारी चीज़े बाकि आप देख लिजेगा आप यहाँ पर form बनने का जो है process बतायागी आप यहाँ पर चेक करेंगे बात करते हैं friends अप्लिकेशन फी की तो मात्र 100 रुप्य अप्लिकेशन फी देना है वो भी सिर्फ और general OVC को बाकि SCST को जो भी SCST से आता है उनको जो है SCST उनको जो है यहाँ पर और female सभी category के female हो भले वो general OVC हो उनको एक भी रुप्य अप्लिकेशन फी नहीं देना जीरो रुप्या जी यहाँ दोस्तो और यहीं को 100 रुप्य अप्लिकेशन फी देना होता है form भरते से मैं आपको लगेंगे यहाँ पर mode of communication बताएगा mode of engagement तो merit based पर आपका selection होता है आपके जो 10 ली class में आपके marks है उसके according जो है आपका यहाँ पे एक cut-off निकलेगा merit बनेगा उसके बाद से selection होगा 12 पे अगर भर रहे हैं तो 10 12 दोनों को add करके आपका जो है cut-off बनेगा इसके बाद से यहाँ पे आपको यह सारे चीज़े engagement के बारे में declaration के बारे में यह सब आपको बताया गया है अब यहाँ पे notification आपका end हो जाता है तो बहुत ही संदार opportunity फ्रेंट्स engagement के लिए आप लोग पूछते रहते हैं न कि 10 पास पे सिर्फ और 12 पास पे सिर्फ वेकेंसी apprenticeship की कब आएगी तो आ चुका है आप form भरिए और आविदन करिए और सबसे इसमें यही है कि जिनका अच्छा खासा percentage है 100 में मतलब 35 पे यह होता है परसेंटेज पे आपका selection होता है तो परतिसत अच्छा खासा आपका रहेगा मतलब मैट्रिक इंटर में या आईटी आई से भरने तो आईटी आई में तो आपका selection होने का पूरा पूरा चांस है मिलता है फ्रेंट्स किसी नेक्स वीडियो में जाहिन